इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Bortemib 2 injection is used in the treatment of multiple myeloma and mantle cell lymphoma. यह कैंसर कोशिकाओं की वृद्धि को धीमा करके तथा रोककर अपना कार्य दिखाता है। Bortemib 2 injection is given as an injection by a qualified medical professional. आपका डॉक्टर निर्णय लेगा कि आवश्यक खुराक क्या है और आपको कितनी बार इसे लेने की ज़रूरत है। यह इस बात पर निर्भर करेगा कि आपका इलाज किस स्थिति के लिए चल रहा है और यह समय समय पर बदल सकता है। आपको इसे ठीक वैसे लेना चाहिए जैसा आपके डॉक्टर ने बताया हो। इसे गलत तरीके से या अधिक मात्रा में लेने से बहुत गंभीर साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। आपको दवा के Fayde दिखने या महसूस होने में कई हफ्ते या महीने लग सकते हैं, लेकिन जब तक आपका डॉक्टर न कहे इसे लेना बंद न करें। थकान, मिचली आना, उल्टी और भूख में कमी इस दवा के कुछ आम साइड इफ़ेक्ट हैं। आपको इलाज के दौरान हर दिन बहुत सारे तरल पदार्थों को पीने की सलाह दी जाती है। आपको ड्राइव या कोई मशीनरी संचालित नहीं करनी चाहिए क्योंकि इस दवा से थकान या चक्कर आ सकते हैं। यह दवा आपके खून में ब्लड सेल यानी कि रेड ब्लड और वाइट ब्लड सेल में कमी की संख्या को कम कर सकती है, जिससे इन्फेक्शन की संवेदनशीलता बढ़ जाती है। हार्ट, लिवर और ब्लड यूरिक एसिड लेवल के साथ अपने ब्लड सेल को चेक करने के लिए नियमित ब्लड टेस्ट की आवश्यकता होती है। Before taking Bortemib 2 injection, consult with your doctor if you have any liver, kidney, heart disease or bleeding problem. अगर आप में याददाश्त खोने या सोचने में समस्या जैसे लक्षण विकसित हो रहे हैं तो डॉक्टर से परामर्श लेना आवश्यक है। कई अन्य दवाएं इस दवा को प्रभावित कर सकती हैं या इससे प्रभावित हो सकती हैं, इसलिए अपनी हेल्थ केयर टीम को उन सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप इस्तेमाल कर रहे हैं। गर्भावस्था या स्तनपान कराने के दौरान इस दवा को लेने का सुझाव नहीं दिया जाता है। प्रेगनेंसी से बचने के लिए इलाज के दौरान पुरुषों और महिलाओं दोनों द्वारा प्रभावी गर्भनिरोधक का इस्तेमाल करना ज़रूरी है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।